दोस्तों, टाटा अपने एडिशन को लॉन्च करने में बहुत ज़्यादा माहिर है, बट इस समय एक ऐसा एडिशन ही टाटा लॉन्च करने वाले हैं जिसको कि ना ही cosmetic अपडेट रहने वाले हैं, इसमें बहुत ज़्यादा आपको फीचर अपडेट भी रहने वाले हैं, जिसका नाम है Altroz. और Altroz में आपको एक पावरफुल वेरिएंट जो कि Altroz Racer करके इन्होंने ऑटो एक्सपो 2023 में शोकेस किया है। तो इसको जो है वो लॉन्च करने की कोई डिटेल्स पता नहीं हमें, बट अगर हम इसको देखेंगे फाइनल प्रोडक्शन वर्जन जो है वो दिखाई देता है। तो अगर हम इसके मेन मेन हाईलाइट्स की बात करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी रेड कलर और इसकी जो है वो ड्यूअल टोन फिनिश बहुत ज़्यादा यूनिक है, उस पर आपको वाइट स्ट्रिपिंग देखने को मिलती है। अगर हम फ्रंट से देखते हैं तो ऑलमोस्ट जो है वो डिज़ाइन वाइज गाड़ी सेम रहने वाली है, ज़्यादा कुछ चेंजेस आपको नहीं देखने को मिलने वाले। साइड से अगर देखोगे तो इसमें आपको alloy wheels वही पैटर्न देखने को मिलेगा, सिर्फ जो है वो आपको ब्लैकआउट देखने को मिलने वाले हैं alloy wheels, जो कि 16 इंचेस के ही रहने वाले हैं। और साइड फेंडर में आपको रेसर की बैजिंग देखने को मिलने वाली है। रियर से भी देखोगे तो वही सेम आपको Altroz की तरह फिनिशिंग देखने को मिलने वाली है। बाहर से इतने आपको चेंजेस नहीं देखने को मिलने वाले हैं। अगर हम अंदर जाएंगे तो अंदर में interior में आपको बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको बहुत ज़्यादा बड़ा चेंज इसकी कलर स्कीम में देखने को मिलेगा, फुल्ली ब्लैक interior देखने को मिलेगा आपको। अगर हम dashboard की बात करते हैं तो इसमें आपको फ्लोटिंग touchscreen देखने को मिलने वाली है, जो कि बड़ी है, पहले से बहुत ज़्यादा बड़ी है, जो कि आपको हैरियर और सफारी में भी देखने को मिलने वाली है। इसमें आपको रेड एक्सेंट देखने को मिलेंगे। इसमें आपको एम्बिएंट लाइटिंग अब रेड कलर में देखने को मिलने वाली है। अपहोल्स्ट्री भी जो है आपको leatherette देखने को मिलेगी एंड उसमें आपको वाइट एंड रेड की स्ट्रिपिंग देखने को मिलने वाली है। फुल्ली रेड थीम पे इन्होंने बहुत ज़्यादा फोकस किया है। स्पोर्टनेस इसका बहुत ज़्यादा बड़ा मेन पॉइंट है। अगर हम थोड़ा सा ऊपर भी देखेंगे तो आपको इसमें sunroof देखने को मिलने वाली है। फाइनली इसमें आपको sunroof देखने को मिलेगी, जो कि इसकी साइज़ जो है वो टाटा नेक्सॉन के sunroof जितनी ही होने वाली है। तो Altroz में आपको अब से sunroof देखने को मिलने वाली है। अगर हम और भी चीज़ों की बात करते हैं तो इसमें आपको न्यू digital instrument cluster देखने को मिलने वाला है, जो कि 7 इंच की स्क्रीन में आएगा, जो कि फुल्ली डिजिटल रहेगा, जो कि आपको सफारी और हैरियर में भी देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको फ्रंट में दो वेंटिलेटेड सीट्स भी देखने को मिलने वाली है, जो कि इस गाड़ी को बहुत ज़्यादा फीचर रिच बनाने में मदद करती है। अगर हम इसके मेन बहुत ज़्यादा बड़े अपडेट की बात करते हैं तो इसका इंजन डेफिनेटली दोस्तों इसमें आपको आई टर्बो petrol engine देखने को मिलता था पहले, जो कि पावरफुल वर्जन था, बट उसमें आपको Altroz का ही इंजन देखने को मिलता था, उसमें आपको टर्बो लगा के वो बेचते थे। बट अगर हम इसके नए इंजन की बात करते हैं तो ये नेक्सॉन वाला 1.2 लीटर का turbocharge petrol engine है, जो कि प्रोड्यूस करता है 118 bhp की पावर एंड 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क। इस छोटी सी गाड़ी के लिए 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 118 bhp बहुत ज़्यादा मायने रखती है। डेफिनेटली आपको बहुत ज़्यादा पंचर देखने को मिलने वाली है as compare to normal I turbo और नॉर्मल नेचुरली एस्पिरेटेड से तो भाई ये लाख गुना बेहतर रहने वाली है। इसका पंचनेस इसके नाम से ही आपको देखने को मिलने वाला है। ये नाम का नहीं, काम का अपडेट है जो कि टाटा ने इसको दिया है। अगर हम इसकी लॉन्च डेट की बात करते हैं तो इसकी कोई भी ऑफिशियली इसकी कोई भी ऑफिशियल इंफॉर्मेशन अभी भी टाटा ने नहीं दी है, बट ऐसा माना जा रहा है कि 2023 में ये डेफिनेटली आपको मार्केट में आता हुआ देखने को मिलने वाला है। अगर हम इसकी प्राइसिंग की बात करते हैं तो आठ लाख से बारह लाख के प्राइस ब्रैकेट में ये लॉन्च होगी। तो डेफिनेटली ये लिटरली अब हॉट हैच कहने के लायक बन गई है, क्योंकि पावर आउटपुट भी जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बन गई है और एक बाकी गाड़ियों से कंपेयर करने के काबिल हो चुकी है, क्योंकि आई ट्वेंटी एन लाइन जो है वो इस सेगमेंट में डोमिनेंट थी, बट अब जो है वो I think Altroz ये पोजीशन आई ट्वेंटी की छीन लेगी। तो वीडियो कैसी लगी और Altroz racer भी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you friends for watching this video.